नमस्कार, आप देख रहे हैं ग्लिब्स डॉट इन और मैं हूं आपके साथ खुशबू। ओडिशा के कोरापुट जिले के पटागी थाने में कुंदूर स्थित स्कूल की 14 साल की नौवीं की छात्रा के साथ गैंगरेप हुआ था, जिसके बाद आक्रोशित ग्रामीणों ने सड़क पर उतरकर इसका विरोध प्रदर्शन शुरू कर दिया, जिससे पिछले 24 घंटों से जगदलपुर, विशाखापट्टनम और कोरापुट भुवनेश्वर सड़क मार्ग बाधित है। आपको बता दें कि इस वारदात से आक्रोशित ग्रामीणों ने पिछले 24 घंटे से जगदलपुर से विशाखापट्टनम की तरफ आने जाने वाली सभी ट्रेन और सड़क मार्ग को बाधित कर दिया है, जिससे आवागमन में परेशानी हो रही है और सैकड़ों की तादाद में लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। दरअसल ग्रामीणों का आरोप है कि बीएसएफ के जवानों द्वारा 14 साल की बच्ची के साथ रेप किया गया है, जिसके विरोध में ग्रामीण प्रदर्शन कर रहे हैं। प्रदर्शन से जगदलपुर से विशाखापट्टनम गए दर्जनों यात्री फंस गए हैं। वहीं इस प्रदर्शन के दौरान इलाज कराने जा रहे दो मरीज फंस गए हैं, जिनकी हालात गंभीर बताई जा रही है। बस्तर की सीमा से लगे ओडिशा के कुंदली की घटना में ग्रामीणों ने प्रदर्शन किया, जहां 12 किलोमीटर लंबा जाम लगा हुआ था। वहीं मुख्यमंत्री नवीन पटनायक और केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने प्रतिक्रिया दी है और मामले में दुख जताया है। साथ ही मुख्यमंत्री ने इस तरह की घटना को अमानवीय बताते हुए पीड़िता का मुफ्त इलाज कराने की घोषणा की है। इसके साथ ही CM ने निर्देश दिए हैं कि अतिशीघ्र आरोपी को गिरफ्तार कर कड़ी कार्यवाही करें। दूसरी ओर केंद्रीय पेट्रोलियम मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने कोरापुट गैंगरेप की घटना पर कड़ी निंदा की है। साथ ही छात्रा के जल्द स्वस्थ होने की कामना की है। लगातार अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए Glibs dot in.
For more information, log on to www.glibs.in.